हे गाइस, इस लेक्चर में हम syllogism के पाँच क्वेश्चंस लेने वाले हैं। इनका लेवल मॉडरेट टू हाई रहेगा और ये ट्रेडिशनल टाइप के syllogism के क्वेश्चन है, ठीक है। और न्यू पैटर्न के जो क्वेश्चंस है वो हम नेक्स्ट लेक्चर से लेने वाले हैं। सो फिलहाल ये पाँच questions sbi po exam के लिए, ठीक है। सो पहला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्या कहता है कि some poles are surveys, means survey और पोल के बीच में कुछ पार्ट जो है वो कॉमन है। ये हुआ सर्वे और ये हुआ पोल, ठीक है, उनके बीच में ये जो पार्ट है ये कॉमन है। फिर सम इलेक्शंस आर रेफरेंडम्स। अब देखिए आपके पास डायग्राम में सर्वे है और पोल्स है, पर ना इलेक्शन है ना रेफरेंडम है, इसके इसीलिए हम इस सेकंड स्टेटमेंट को अभी के लिए जैसे कि वैसे रहने देते, ठीक है। फिर उसके बाद थर्ड स्टेटमेंट क्या कहता है, सम सर्वेज आर इलेक्शंस। आपके पास सर्वे दिया है और फिर क्या ये क्या बोल रहा है कि सम सर्वेज मीन्स कुछ सर्वेज इलेक्शंस है, ये सर्वे और इलेक्शन के बीच में ये वाला पार्ट कॉमन है, ठीक है। फिर बाकी रहा स्टेटमेंट टू, वहाँ पे क्या दिया है कि some elections are referendums, means election और रेफरेंडम में कुछ पार्ट कॉमन है, ठीक है। सो ये तो हो गई आपकी वेन डायग्राम। अब देखते हैं कंक्लूजन। पहला कंक्लूजन क्या कहता है कि some elections are polls, means election, ये रहा इलेक्शन और पोल के बीच में कुछ पार्ट कॉमन है। देखिए इलेक्शन और पोल के बीच में डायरेक्ट कुछ कॉमन नहीं है, उनके बीच में सर्वे है, राइट। सो इसका मतलब क्या हुआ, ये गलत हो गया, बराबर है। फिर conclusion two, some polls are referendums, means कुछ जो पोल्स है वो रेफरेंडम है, ऐसा भी नहीं है क्योंकि उनके बीच में सर्वे और इलेक्शन जो है वो कॉमन है, उनके बीच में सर्वे और इलेक्शन आते हैं, राइट, वो डायरेक्ट कनेक्टेड नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, ये भी गलत हो गया। फिर उसके बाद सम सर्वेज आर रेफरेंडम्स में सर्वे और रेफरेंडम इनके बीच में कुछ कॉमन है बोल रहा है। देखिए यहाँ पे भी इन दोनों के बीच में कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसका मतलब थर्ड कंक्लूजन भी रॉन्ग हो गया। फिर चौथा conclusion, some poles are elections, कुछ पोल्स जो है वो इलेक्शन से बोल रहा है। देखिए यहाँ पे भी इलेक्शन और पोल के बीच में डायरेक्ट कोई कनेक्शन नहीं है, इसका मतलब ये भी गलत हो गया। तो फाइनली आंसर क्या आएगा, अभी ये जो क्वेश्चन दिया है इनमें तो चार ही ऑप्शन दिए थे, बट मेरे ख्याल से आंसर इसका आएगा none of these, right, none of these answer आएगा। यहाँ पे क्या कहा है, पहला स्टेटमेंट कहता है कि many melodies are symphonies. So अब देखिए यहाँ पे मेनी में, मेनी का मतलब क्या होता है, आप मेनी को सम ही ले सकते हैं, सम, ठीक है, मेनी मीन्स सम, ठीक है। सो जब भी मेनी दिया हो आपको इसे सम पकड़ना है, सम। सो पहला पहला स्टेटमेंट है some melodies are symphonies, symphonies. So ये हुआ मेलोडीज और ये हुआ सिम्फोनीज, उनके बीच में ये जो पार्ट है वो कॉमन है। फिर no melody is orchestra, so melody और ऑर्केस्ट्रा के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है। ये हुआ ऑर्केस्ट्रा और मेलोडी जिनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है। फिर उसके बाद क्या है, all symphonies are music, means सारे के सारे ये जो सिम्फोनीज है वो क्या है, म्यूजिक है, म्यूजिक है, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी वेन डायग्राम। अब देखते हैं कंक्लूजन्स। पहला कंक्लूजन क्या कहता है कि some melodies are music, means music और मेलोडीज के बीच में कुछ पार्ट कॉमन है। अब देखिए ये हुआ मेलोडीज और ये हुआ म्यूजिक, उनके बीच में ये वाला जो पार्ट है ये कॉमन पार्ट है, राइट, ये कॉमन पार्ट है। सो इसका मतलब ये पहला कंक्लूजन सही है। फिर दूसरा दूसरा कंक्लूजन क्या कहता है कि some O are not music, means कुछ जो ओ है वो म्यूजिक नहीं है। अब देखिए यहाँ पे ये नॉट दिया है, इसका मतलब ये निगेटिव स्टेटमेंट हुआ, निगेटिव हुआ स्टेटमेंट, इसका मतलब आपको पॉसिबिलिटी चेक करनी है। देखिए आपका ये ये जो ओ है ये इस तरह से बढ़ के यहाँ से आ, यहाँ पे आ सकता है, राइट। ओ का जो सर्कल है आप ऐसे बढ़ा सकते हैं, इसकी पॉसिबिलिटी है, ये ये इसकी एक पॉसिबिलिटी है, राइट। इसी का मतलब ये गलत हो गया क्योंकि सम ओ म्यूजिक हो सकते हैं, राइट। फिर थर्ड क्या है, some symphonies are orchestras, means some S are O. अब देखिए ये बोल रहा है कि यस और ओ के बीच में कुछ कॉमन है, डायरेक्ट यहाँ पे अभी ये फिक्स सेंटेंस दिया है, मतलब डेफिनेट सेंटेंस है, राइट, स्टेटमेंट है या फिर कंक्लूजन है, ये डेफिनेट कंक्लूजन दिया है, राइट। तो डेफिनेट कंक्लूजन में आपको सिर्फ वेन डायग्राम देख के ही आंसर करना है। क्या यस और ओ के बीच में आपको कोई कॉमन दिखता है? इनके बीच में कुछ कॉमन नहीं है, राइट। सो ये गलत हो गया। फिर लास्ट कंक्लूजन क्या कहता है, some O are yes, means कुछ ओ यस है, ये भी गलत हो गया। मतलब थर्ड कंक्लूजन और थर्ड फोर्थ कंक्लूजन सेम ही है, इनमें बस सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को इंटरचेंज किया है। सो अगर थर्ड गलत हुआ तो फोर्थ भी गलत ही होगा। सो इसमें आंसर क्या आएगा, इसका आंसर आएगा ओनली कंक्लूजन वन, follows, right, only conclusion one follows. अभी क्वेश्चन, ये क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्या दिया है कि some peas are not beans. ये थोड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अ, यहाँ पे शायद गलती हो सकती है। देखिए some peas are not beans ऐसा दिया हुआ है, मतलब पीस का कुछ जो पार्ट है वो बीन्स नहीं है। अब देखिए इसके पॉसिबल डायग्राम्स कौन सी बनती है, ये हुआ पी और ये हुआ बी, ठीक है, सोचिए, और दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। तो जब इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, इसका ही मतलब क्या हुआ, पीच का सम पार्ट, पी का सम पार्ट बी के साथ रिलेटेड नहीं रहेगा, राइट, मतलब ये भी एक पॉसिबल डायग्राम हो गई। अब उसकी दूसरी पॉसिबल डायग्राम कौन सी है, अगर ये पूरा सर्कल पी है सोचिए, ठीक है, और इसे मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ, ये एक ग्रीन वाला पार्ट और ये जो बाकी का बचा है वो विदाउट ग्रीन वाला पार्ट, ठीक है, इन दो पार्ट में इसे डिवाइड करता हूँ। तो प-, क-, पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि some peas are not beans. सोचिए अगर सम पार्ट मीन्स ये ग्रीन किया हुआ पार्ट पी का बी नहीं है, इसका मतलब ये बचा हुआ जो पार्ट है, ये जो बचा हुआ पार्ट है वो बी हो सकता है। तो मतलब ये भी एक पॉसिबल डायग्राम है, राइट, इसकी ये भी एक पॉसिबल डायग्राम है। मतलब ये दोनों पॉसिबिलिटी बनती है एक ही डायग्राम से, एक ही स्टेटमेंट से, ठीक है। तो फिलहाल हम एग्जाम में दूसरी जो डायग्राम वेन डायग्राम है इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। पहले हम इसका, इसका इस्तेमाल करके सॉल्व करने की कोशिश करते हैं क्वेश्चन को। सो, पहले स्टेटमेंट के हिसाब से हमें डायग्राम मिलेगी, ये हुआ P और ये हुआ B, ठीक है। अब ये जो ग्रीन किया हुआ पार्ट है P का, ये वाला पार्ट B के साथ कनेक्टेड नहीं है, ठीक है, और ये जो बा-, बाकी बचा हुआ पार्ट है वो कनेक्टेड है, ठीक है। चलिए फिर आगे सेकंड क्या कहता है, सेकंड स्टेटमेंट कहता है कि no B is S, means B और यस के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, बी और ये हुआ यस, इनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है। फिर उसके बाद क्या कहता है, some S are C, means S और सी के बीच में कुछ पार्ट कॉमन है, ये हुआ सी और ये हुआ यस, इनके बीच में ये वाला पार्ट जो है वो कॉमन है, ठीक है। सो ये तो हमें मिल गई वेन डायग्राम। फिर इसमें पहला कंक्लूजन क्या कहता है कि some beans are not corns, यहाँ पे देखिए निगेटिव स्टेटमेंट दिया हुआ है, निगेटिव कंक्लूजन दिया है, मतलब आपको पॉसिबिलिटी चेक करनी है। अब some B are not C, मतलब बी का कुछ पार्ट सी नहीं है ऐसे बोल रहा है, तो क्या ये सही हो सकता है क्या? देखिए अब यहाँ पे भी कंक्लू-, यहाँ पे भी बहुत लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, ठीक है। सो पहले, पहला पार्ट क्या दिया है, अभी इसे दो पार्ट में डिवाइड कर, कर लीजिए इस कंक्लूजन की को, सम बी, ठीक है, और फिर कहता है नॉट सी। सो मतलब बी का जो कुछ पार्ट है वो सी नहीं है। जब हम क्या करेंगे, पहला जो पार्ट है उसके तरफ, मतलब पहले वाले का सर्कल की तरफ दूसरे वाले सर्कल को लेके जाएंगे, ठीक है। इस तरह के अगर कंक्लूजन दिए हो तो आपको याद रखना है कि पहले वाले के सर्कल की तरफ, मतलब इस सर्कल की तरफ, इस, इस पॉसिबिलिटी में, इस क्वेश्चन में पहला सर्कल कौन सा है, बी है, उसके तरफ दूसरे वा-, दूसरे वाले सर्कल को लेके जाएंगे, तो मतलब ये वाला। तो क्या ये जो सर्कल है ऐसे हो सकता था, ये सर्कल सी का ऐसे आराम से हो सकता था, राइट। इससे आपका कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं होता। मतलब बी का सम पार्ट, सारा का सारा पार्ट सी हो सकता है, इसका मतलब सम पार्ट भी सी हो सकता है, राइट। तो यहाँ पे ये हुआ गलत कंक्लूजन, क्योंकि अगर बी का सारा पार्ट सी में आ सकता है तो सम पार्ट तो आएगा ही, बराबर है, ठीक है। कंक्लूजन वन को हम और एक्सप्लोर करेंगे ये एग्जांपल होने के बाद। अ, दूसरा कंक्लूजन क्या कहता है, some C are not B. अब यहाँ पे देखिए पार्ट वन कौन सा है, सम सी, और दूसरा पार्ट कौन सा है, नॉट बी. निगेटिव स्टेटमेंट है, आपको पॉसिबिलिटी चेक करनी है। और क्या करेंगे, पहले पार्ट की तरफ, मतलब पहले वाले सर्कल की तरफ, यहाँ पे सी पहला वाला सर्कल है, उसकी तरफ दूसरे वाले सर्कल को लेके जाएंगे, दूसरे वाले सर्कल को आप लेके जाएंगे। अब देखिए ये जो बी है, बी का सर्कल आपका ऐसे आ सकता है, ऐसे ऐसे आ सकता है, बट पूरा सी नहीं ले सकता। क्यों नहीं ले सकता? क्योंकि बी और यस के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है, और यस और सी के बीच में ये वाला जो पार्ट है ये कॉमन है, मतलब इतने पार्ट में तो बी आ नहीं सकेगा। क्यों? क्योंकि सी का ये जो पार्ट है ये यस के साथ कॉमन है और यस और बी के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। इसी का मतलब क्या हुआ, सी का सम पार्ट, मतलब ये वाला जो पार्ट है सी का, ये कभी भी बी नहीं हो सकता। तो वही तो कहा गया है यहाँ पे कि some C are not B, मतलब कंक्लूजन टू फॉलोज। ये एग्जाम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और sbi po में अगर ट्रेडिशनल क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो ये वाला क्वेश्चन पूछने के, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन पूछने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, 99% चांसेस होंगे कि इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा, राइट। सो इस टाइप के अगर आपको और क्वेश्चन मिलते हैं तो आप ज़रूर सॉल्व करके देखिए। अ, फिर कंक्लूजन थ्री, कंक्लूजन थ्री क्या कहता है कि all P are yes, means सारे के सारे पी यस है। देखिए पी और यस के बीच में अभी ये डेफिनेट स्टेटमेंट दिया हुआ है आपको, और पी और यस के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है। इसी का मतलब कंक्लूजन थ्री जो है वो भी गलत हो गया, ये गलत हो गया। फिर फोर्थ कंक्लूजन देखिए कि some P are not yes. अब देखिए सम पी ये पहला पार्ट हुआ और नॉट यस दूसरा पार्ट हुआ, ये निगेटिव स्टेटमेंट है। तो हम क्या करेंगे, पहले वाले सर्कल की तरफ दूसरा वाला सर्कल लेके जाएँगे। पहला वाला कौन सा है, पी है, उसकी तरफ हम दूसरा वाला मतलब यस वाला सर्कल लेके जाएँगे। सो यस वाला सर्कल अगर हम लेके जाते हैं तो हमारा सर्कल कैसे आएगा, ऐसे जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको आपका ये सर्कल जाएगा। बट ये जो पार्ट है यहाँ पे नहीं आ पाएगा इतने पार्ट में, क्योंकि P का ये जो पार्ट है वो B के साथ कॉमन है और B और S के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है। तो इसका मतलब यस कभी भी P के इतने पार्ट में नहीं आ पाएगा। इसी का मतलब सम P means ये वाला जो किया हुआ पार्ट है इस कलर का, ये यस नहीं है, यस नहीं है, ये तो सही है, राइट। मतलब कंक्लूजन फोर फॉलोज। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा कि कंक्लूजन टू एंड फोर फॉलोज, ठीक है। अ, इस क्वेश्चन में एक चीज़ जो है वो ध्यान रखने वाली है कि डायग्राम निकालते वक्त आप ये वाली डायग्राम निकालिएगा, दूसरी वाली, अगर स्टेटमेंट ऐसा दिया है तो। और दूसरी चीज़, सम नॉट जब रहेगा, इस, इस तरह के क्वेश्चंस रहेंगे तो पहले वाले सर्कल की तरफ, मतलब इसके तरफ या फिर इनकी तरफ आप दूसरे वाले सर्कल को लेके जाएँगे, ठीक है, दूसरे वाले सर्कल को लेके जाएँगे, मतलब दूसरा वाला सर्कल हमेशा पहले वाले सर्कल के तरफ बढ़ाएँगे, ठीक है। चलिए, सो ये क्वेश्चन एक इम्पॉर्टेंट था। अच्छा, इसमें पहली जो कंडीशन थी कि some beans are not C, देखिए some B are not C, इसका दूसरा एक पॉसिबल और कोई कौन से बन सकता है कि सम बी आर सी, और तीसरा some B being C is पॉसिबिलिटी, ठीक है। और चौथा ऑल बी आर सी, और पांचवा all B being C is possibility, ठीक है, पॉसिबिलिटी। इन पांचों को हम एक बार देख ही लेते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट होगा तो वो क्लियर हो जाएगा इससे। तो पहले कौन सा देखें, पहले देखते हैं ऑल बी आर सी, ठीक है। बी, ये हुआ बी और सी, ये देखिए डेफिनेट स्टेटमेंट है और डायग्राम में बी और सी के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, इसका मतलब ये गलत हो गया। फिर all B being C is possibility बोल रहा है, क्या सारे के सारे बी सी होने की पॉसिबिलिटी है? देखिए अब पहला सर्कल कौन सा रहेगा आपका, ये रहेगा, ठीक है, फर्स्ट, और दूसरा कौन सा है, सी है, मतलब दूसरे वाले को आप हमेशा पहले वाले की तरफ बढ़ा के देखेंगे। सो सी का सर्कल ऐसे जाके ऐसे आ सकता है क्या, आराम से आ सकता है, मतलब ये सही हुआ कि सारे के सारे बी सी हो सकते हैं, ये पॉसिबल है, ठीक है। बट अगर आपको कंक्लूजन इसके जगह अगर ऐसे दिया होता कि all C being B is possibility, अब देखिए बीइंग बी इज पॉसिबिलिटी, यहाँ पे पहला वाला सी है, पहला सर्कल सी का है और दूसरा बी का है। आप अब क्या करेंगे, आप आपको बी को सी की तरफ बढ़ाना बढ़ाना पड़ेगा, राइट, क्योंकि दूसरा सर्कल बी का है। अब बी के सर्कल को आप बढ़ाते सी की तरफ तो आप पूरा का पूरा सी का सर्कल नहीं ले पाएंगे। क्यों? क्योंकि सी का जो कुछ पार्ट है वो यस के साथ कॉमन है और यस और बी के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, तो इस केस में ये गलत आ जाएगा। बट हमारे यहाँ पे हमें क्या दिया है कि पहले बी दिया है और बाद में सी, इसीलिए ये सही हो रहा है, ठीक है। फिर थर्ड कंक्लूजन क्या कहता है कि some B are not C. पहला स्टेटमेंट है, इसे तो हमने किया है, राइट, ये सेम पहला कंक्लूजन ही है और इसका आंसर शायद गल रॉन्ग आया था, मतलब डज नॉट फॉलो आया था, ठीक है, आप इसे देख लीजिए। फिर फोर्थ क्या कहता है कि some B are C, B और सी के बीच में कुछ कॉमन है, ये डेफिनेट स्टेटमेंट है और बी और सी के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा, इसका मतलब ये भी गलत हुआ, डज नॉट फॉलो। फिर some B being C is possibility, अब देखिए all B being C is possibility है तो इसका मतलब ही क्या हुआ, some B being C is possibility, ये सही हो जाएगा, ये सही हो जाएगा। अभी इसी में अगर आपको some C being B is possibility ऐसे दिया होता तो क्या ये सही होता? अब देखिए पहला सर्कल आपका सी का रहेगा, दूसरा बी का रहेगा, ठीक है। तो हमेशा क्या करेंगे आप दूसरे सर्कल को पहले सर्कल की तरफ बढ़ा के देखेंगे, इतना याद रखना है, ठीक है। सो बी जो है सी के सम पार्ट को इंक्लूड तो करता ही है, राइट, सम पार्ट को करता है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि पूरा का पूरा तो नहीं करता, इस वाले पार्ट को तो बी इस वाले पार्ट में तो नहीं आ सकता सी के, बट बाकी का जो बचा हुआ ये पार्ट है इसमें आ सकता है। इसका ही मतलब क्या हुआ कि some C being B is possibility, ये सही हुआ, ठीक है। सो इस क्वेश्चन से आपको दो चीज़ें सीखने जैसी है कि ये दो पॉसिबल डायग्राम्स हैं पहले स्टेटमेंट के लिए, पर अगर आप मेरी मेथड से जा रहे हैं तो आपको इसका इस्तेमाल करना है। और दूसरी चीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सम नॉट का होगा तो पहला सर्कल और दूसरा सर्कल ऐसे लेना है, या फिर पॉसिबिलिटी का होगा तो वहाँ पे भी पर फर्स्ट सर्कल और सेकंड सर्कल ऐसे आपको डिसाइड करना है, और उससे फिर सेकंड जो सर्कल है उसे फर्स्ट सर्कल की तरफ बढ़ा के देखना है, मतलब उससे पॉसिबिलिटी निकालनी है, ठीक है। चलिए आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें स्टेटमेंट है कि ऑल जैकेट्स आर स्वेटर्स. पहला स्टेटमेंट है कि ऑल जैकेट्स में सारे के सारे जो जैकेट्स हैं वो क्या है, स्वेटर्स हैं, स्वेटर्स हैं। फिर no sweater is raincoat, sweater और रेनकोट के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। फिर उसके बाद no sweater is TC, sweater और टीसी के बीच में कोई रिलेशन नहीं। अब देखिए यहाँ पे आप इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन, अभी आप इसे यहाँ पे भी निकाल सकते थे, बट क्यों नहीं निकाला? बिकॉज हमें किस चीज़ का ध्यान रखना है कि कम से कम इंटरसेक्शन हो, राइट, कम से कम इंटरसेक्शन का ध्यान रखना है, ठीक है। सो ये तो हो गई हमारी वेन डायग्राम। अब देखते हैं conclusion one, no TC is jacket, मतलब टीसी और जैकेट के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। मतलब अब डायग्राम से हमें क्या कुछ दिख रहा है क्या? पहली चीज़ का, पहली चीज़ कौन सी यहाँ पे नो दिया है, मतलब निगेटिव है। मतलब ही क्या हुआ कि आपको इसमें पॉसिबिलिटी चेक करनी है। अब पहले, पहला सर्कल कौन सा है? टीसी, राइट, ये पहला सर्कल है, और दूसरा जैकेट है। तो क्या जैकेट टीसी के साथ टच हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि जैकेट जो है वो यस के बाहर नहीं आ सकता, क्योंकि सारे के सारे जो जैकेट है वो यस के अंदर आते हैं, और यस और टीसी में कोई रिलेशन नहीं है, राइट।
सो इसका ही मतलब क्या हुआ, no TC is jacket is right, because उनके बीच में कोई रिलेशन हो ही नहीं सकता, बराबर है। फिर दूसरा कंक्लूजन क्या कहता है कि no raincoat is TC, no raincoat is TC. और इसमें देखिए रेनकोट ये है और टीसी ये है। अब देखिए पहला सर्कल कौन सा होगा, रेनकोट का रहेगा, और दूसरा सर्कल रहेगा टीसी का। हमेशा दूसरे सर्कल को फर्स्ट सर्कल की तरफ बढ़ा के देखना है जब भी पॉसिबिलिटी की केस हो, दूसरे सर्कल को फर्स्ट सर्कल की तरफ आपको बढ़ा के देखना है। तो देखिए दूसरा सर्कल है टीसी और उसे आप ऐसे बढ़ा के देख सकते हैं और वो आराम से ऐसे आ सकता है, राइट, क्योंकि कोई रेस्ट्रिक्शन ही नहीं है। सो इसका मतलब टीसी और आर के बीच में रिलेशन हो सकता है, बट ये, ये कह रहा है कि नो रेनकोट is TC, इसका मतलब ये गलत हो गया क्योंकि उनके बीच में रिलेशन हो सकता है। फिर थर्ड क्या कहता है कि some raincoats are not jacket, यहाँ पे भी निगेटिव है, मतलब पॉसिबिलिटी चेक करनी है। तो क्या करेंगे, पहले सर्कल की तरफ दूसरा सर्कल लेके जाएँगे, पहला सर्कल कौन सा रहेगा, रेनकोट का रहेगा, दूसरा जैकेट का रहेगा। So some raincoat, some raincoat are not jacket. देखिए जैकेट और रेनकोट के बीच में कोई रिलेशन नहीं रह सकता, क्यों? क्योंकि जैकेट जो है वो यस के अंदर आता है और रेनकोट और यस के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। इसका ही मतलब some raincoat are not jacket, क्यों अब यहाँ पे क्या होगा कि कोई भी रेनकोट जैकेट नहीं रहेगा। इसका ही मतलब क्या हुआ कि जब इनके बीच में कोई रिलेशन ही नहीं है, मतलब some raincoat are not jacket, ये तो सही हो गया, सो ये ट्रू है, ठीक है। फिर फोर्थ क्या कहता है, some jackets are not TC. अब देखिए सेम वही केस है, यस और टीसी के बीच में कोई रिलेशन नहीं है और जे जो है यस के अंदर आता है, मतलब जे और यस टीसी, जे और टीसी के बीच में कोई रिलेशन हो ही नहीं सकता क्योंकि जे यस के बाहर नहीं आ सकता और यस और टीसी के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। So some jackets are not TC, ये तो सही हो गया, right. So conclusion 1, 3 and 4 follows. यहाँ पे आंसर आएगा 1, 3 एंड 4 फॉलोज, ठीक है। अब ये लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्या कह रहा है यहाँ पे कि no switch is plug, means S और पी के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। फिर no P is equipment, means P और ई के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। फिर नो ई इज बोर्ड, मतलब ई और बी के बीच में कोई रिलेशन नहीं है।
ठीक है, सो ये तो हो गई आपकी वेन डायग्राम। फिर पहला कंक्लूजन क्या कहता है कि some switches are board, switches और बोर्ड के बीच में बोल रहा है कि कोई रिलेशन है। देखिए रिलेशन हो सकता है बट है ऐसा नहीं है, राइट। ये डेफिनेट स्टेटमेंट दिया हुआ है आपको और ये डेफिनेट स्टेटमेंट दिया है और इनके बीच में कोई रिलेशन दिख नहीं रहा क्योंकि आपको वेन डायग्राम देख के आंसर बताने पड़ते हैं डेफिनेट स्टेटमेंट में। सो ये हुआ गलत। फिर कंक्लूजन दूसरा क्या कहता है कि नो बोर्ड इज स्विच। देखिए निगेटिव स्टेटमेंट है, बोर्ड ये है बोर्ड और ये है स्विच। अब नो नो बोर्ड मीन्स ये बोर्ड जो हुआ पहला सर्कल हुआ आपका और स्विच दूसरा हुआ। तो क्या करेंगे आप, दूसरे सर्कल को हमेशा पहले की तरफ बढ़ा के देखेंगे। देखिए नो बोर्ड मतलब बोर्ड और स्विच के बीच में क्या रिलेशन हो सकता है, बिल्कुल रिलेशन हो सकता है क्योंकि इन दोनों को कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, राइट। सो इसका मतलब ही क्या हुआ, नो बोर्ड इज स्विच, ये गलत हो गया, दिस इज रॉन्ग। फिर third conclusion, some boards are plugs, ये डेफिनेट स्टेटमेंट दिया है और बोर्ड और प्लग के बीच में बोल रहा है कि कोई रिलेशन है, डायग्राम से तो हमें दिख नहीं रहा कोई रिलेशन, तो मतलब थर्ड भी कंक्लूजन गलत हो गया। फिर फोर्थ कंक्लूजन क्या कहता है कि some equipments are switches, equipment और स्विचेस के बीच में कोई रिलेशन दिख रहा है क्या, इक्विपमेंट्स और स्विचेस के बीच में कोई रिलेशन नहीं दिख रहा, मतलब फोर्थ भी गलत हो गया। सो इसका आंसर क्या क्या आएगा, इसका आंसर ये आएगा कि नन ऑफ these. मैंने ये क्वेश्चन जहाँ से लिया है वहाँ पे तो फिफ्थ नन ऑफ these ऐसा कुछ दिया हुआ नहीं था, बट uh, मेरे ख्याल से इसका आंसर भी नन ऑफ these ही आना चाहिए, right. No conclusion follows. I hope आपको ये पांच क्वेश्चन समझ में आए होंगे। वो जो थर्ड क्वेश्चन था वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, sbi po में उसे पूछते जाने की, मतलब उस टाइप का क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत से चांसेस है, ठीक है। सो उस टाइप के अगर आपको क्वेश्चन मिलते हैं तो आप ज़रूर करके देखिए। और इस वीडियो लेक्चर से आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि हमेशा पहले सर्कल की तरफ दूसरा सर्कल बढ़ा के देखना है, ठीक है, जब भी पॉसिबिलिटी की केस हो तब, राइट, ओके।